Hello everyone, welcome to Success Platform. तो आज की इस वीडियो में हम नेक्स्ट टेन क्वेश्चंस को करेंगे। तो यहाँ पे हम फर्स्ट क्वेश्चन है chemical reactions involve in biogeochemical cycle. तो यहाँ पे हमें नाइट्रोजन साइकिल की कुछ रिएक्शंस गिवन है जिनके अंदर हमें बताना है कि इन प्रोसेसेस के अंदर कौन से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो इन्वॉल्व हैं। पहला स्टेप है जब आपका नाइट्राइट से नाइट्रेट का कन्वर्सन होता है, ठीक है। अगर आप देखोगे तो आपका जो मिनरल न्यूट्रिशन वाला है उसके अंदर आपकी पूरी नाइट्रोजन फिक्सेशन साइकिल है। स्टार्टिंग में आपका क्या होता है, स्टार्टिंग में आपका क्या होता है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन प्रेजेंट है। अब ये जो आपकी एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन प्रेजेंट है सबसे ज़्यादा यही प्रेजेंट होती है, बट ये एज इट इज़ यूज़ नहीं हो सकती। तो पहले जो प्लांट्स हैं इसको फिक्स करते हैं, ठीक है, और फिर प्लांट्स इसको यूज़ कर पाते हैं। पहले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इसको फिक्स करेंगे। तो देखो इसमें क्या होता है, पहले बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन, बायोलॉजिकली भी नाइट्रोजन फिक्सेशन होती है, इंडस्ट्रियली भी नाइट्रोजन फिक्सेशन होती है, इलेक्ट्रिकल भी नाइट्रोजन फिक्सेशन होती है। तो इन तीन तरीकों से आपकी जो नाइट्रोजन होती है वो फिक्स हो जाती है। किस तरीके से? वो आपकी अमोनिया में कन्वर्ट हो जाएगी इंडस्ट्रियली भी, और जब बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन भी होगी, ठीक है। अब ये जो अमोनिया है ये आपका कन्वर्ट हो जाता है एन ओ टू, ये वाला जो रिएक्शन है अब ये आपकी होती है। तो यहाँ पे हमसे इनके बीच में रिएक्शंस पूछी गई हैं। तो देखोगे अगर आपको सारा नहीं आता है तो आप ये देखो यहाँ पे आपका जो नाइट्रोजन ही लास्ट में दोबारा से नाइट्रोजन बन गई है। तो यानी क्या हुआ, आपका जो लास्ट फॉर्म थी नाइट्रेट से दोबारा से नाइट्रोजन बनी, तो यहाँ पे डीनाइट्रिफिकेशन हुआ है। तो डीनाइट्रिफिकेशन कौन करता है, आपका सूडोमोनास और थायोबैसिलस कर, सूडोमोनास और आपका थायोबैसिलस करते हैं, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो आपके चार दो ऑप्शंस हैं, ये वाला भी सूडोमोनास, सूडोमोनास, और इन दो ऑप्शंस में आपका सूडोमोनास गिवन नहीं है, ठीक है। तो अब आपके दो ऑप्शन आ गए। अब देखो यहाँ पे आपका हम एक ऑप्शन से और एलिमिनेट कर सकते हैं। अगर आपको ये नहीं आता तो आपको ये सबको पता है कि नाइट्रोजन को अमोनिया में कन्वर्ट कौन करता है, आपके नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया, जिसके अंदर आपका हेट्रोसिस्ट भी प्रेजेंट होता है। तो नोस्टोक यहाँ पे आ जाएगा। तो देखो यहाँ पे ये नोस्टोक आ गया, तो अगेन ये वाला ऑप्शन भी कट हो गया। तो यहाँ पे आप देखो आपका जो फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपका एनसीईआरटी से है, मिनरल न्यूट्रिशन चैप्टर से। अगेन है question, which of the following is not a nastic movement. आपकी दो टाइप की मूवमेंट होती है, एक डायरेक्शनल मूवमेंट होती है, एक नॉन डायरेक्शनल मूवमेंट होती है। जो आपकी ट्रॉपिक मूवमेंट्स होती हैं वो डायरेक्शनल होती हैं, लेकिन जो नास्टिक मूवमेंट होती हैं वो नॉन डायरेक्शनल होती है, सेल के टर्गर प्रेशर की वजह से होती हैं और रिवर्सिबल भी होती हैं।
तो यहाँ पे हमारी जो सिस्मोनास्टी है ये आपकी क्या होती है, नास्टिक मूवमेंट होती है। थिग्मो आपकी टच वाली भी होती है, निक्टिनास्टी भी होती है, लेकिन जो फाइटोनास्टी है ये आपकी नास्टिक मूवमेंट नहीं होती। ठीक है, now the third question is, in maize what would be the minimum number of meiosis to produce 100 grains. जब हमें ग्रेन्स निकालने होते हैं तो इसका आपका फॉर्मूला होता है n, n plus n by four, ये आपका फॉर्मूला यहाँ पे होता है। तो अगर इस फॉर्मूले से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे देखो 100 प्लस 100 बाय फोर, तो 4 से अगर हम इसको काटेंगे, वन सेकेंड let me, तो यहाँ पे ये आपका आ गया 125। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, जब भी आपको ग्रेन्स निकालने हो मियोसिस से, और मियोसिस में आपके 4 वो बनते हैं और एन जो नंबर गिवन हो 100 गिवन था, तो N plus N by four. Now Taq polymerase is obtain from, ये टैक पॉलीमरेज कहाँ पे यूज होती है? आपकी पीसीआर यानी पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के अंदर यूज होती है। ये क्या करती है? आपके डीएनए की एम्प्लीफिकेशन करती है। एम्प्लीफिकेशन मतलब कुछ पार्ट ऑफ डीएनए को आपका एम्पलीफाई बड़ा करके दिखाती है, उसके मतलब प्रॉपर आपकी रीडिंग हो सके। काफ़ी सारी कॉपीज इसकी बन जाती हैं। ये किसने डिस्कवर करी थी, एक बार ये भी प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, तो ये हमारी कैरी म्यूलिस ने डिस्कवर की थी। अब ये जो टैक पॉलीमरेज है ये आपकी बहुत हाई हीट के अंदर भी ये सर्वाइव करती है, तो आर्की बैक्टीरिया जो होते हैं वो आपकी एडवर्स कंडीशन में सर्वाइव कर सकते हैं। तो आर्की एक क्या है, टैक पॉलीमरेज से हमें मिलती है। ठीक है, किससे मिलती है हमें? वैसे आर्की कौन सा बैक्टीरिया है यहाँ पे ये लिख लो, थर्मस एक्वाटिकस। तो इससे हमें क्या मिलती है, आपकी टैक पॉलीमरेज मिलती है, जो कि एक archaebacteria. Now the next question is the interphase nucleus is enclosed is. हमारा जो क्या होता है आपका एम फेज होता है माइटोसिस जिसमें होती है, और बाकी आपका जो फेज होता है वो इंटरफेज होता है, जिसके अंदर आपका जी वन आता है, एस आता है और जी टू फेज आता है। जी वन से जी टू का आपका इंटरफेस होता है, तो यहाँ पे आपका जो न्यूक्लियस होता है वो कैसा होता है, एक पोरस डबल मेम्ब्रेन के अंदर इनक्लोज्ड होता है। ठीक है, now the next question is match the terms. हमारे कॉलम 1 कॉलम 2 गिवन है जो हमें मैच करना है। देखो अडेल्फस, अब यहाँ पे देखो अगर आपको सारे भी नहीं आते हैं तो ये देखो, ये तो आपको एनसीईआरटी में प्रॉपरली मॉर्फो एनाटॉमी वाले चैप्टर में लिखा है। एपीपेटलस, इसमें क्या होता है, आपके जो स्टेमन्स हैं कोरोला से अटैच होते हैं, तो डी का आपका फिफ्थ हो जाएगा। तो देखो एक ही ऑप्शन के अंदर गिवन है, तो अगर आपने एनसीईआरटी भी रीड करी है तो भी ये क्वेश्चन आप कर पाते।
Now the three domain classification, जो कार्ल वूज की आपकी क्लासिफिकेशन है ये हमने की थी, ये किसके ऊपर बेस्ड होती है? आपकी राइबोसोमल आरएनए के ऊपर बेस्ड होती है। ये sixteen S R R N A, eighteen S R R N A, इनके ऊपर बेस्ड थी आपकी कार्ल वूज की थ्री डोमेन क्लासिफिकेशन। ठीक है, विच ऑफ द फॉलोइंग, ये तो सबको आता होगा, इज नेचर, नेचर का जेनेटिक इंजीनियर, बायोटेक्नोलॉजी में प्रॉपरली गिवन है। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियन से आपका क्या है, as a genetic engineer use होता। Now next one is which of the following taxonomical term may be substitute for any of the others. आपकी कौन सी टेक्सोनॉमिकल टर्म है जो सबके लिए यूज हो सकती है? तो टेक्सोन, क्योंकि देखो ऑर्डर भी एक टेक्सोन है, स्पीसीज भी एक टेक्सोन है, जीनस भी एक टेक्सोन है, क्लास भी एक टेक्सोन है, किंगडम भी टेक्सोन है, तो टेक्सोन को हम इन सब के लिए यूज कर सकते हैं। तो सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नाउ एरिल इज, एरिल आपका क्या होता है? ये एक आपका थर्ड इंट्यूगमेंट होता है। ठीक है, थर्ड इंट्यूगमेंट हम यहाँ पे लिख लेते हैं, तो ये आपकी इंट्यूगमेंट्री ग्रोथ होती है। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। वन सेकेंड, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, एरिल इज इंट्यूगमेंट्री आउटग्रोथ। ठीक है, आपका जो थर्ड इंट्यूगमेंट होता है ये आपका क्या होता है, एरिल होता है। ठीक है, और ये एरिल किसके अंदर होता है? आपका लिलिएसी फैमिली, सॉरी, ठीक है, लिची के अंदर होता है और निम्फे के अंदर होता है। ये आपसे पूछा जाता है कि एरिल किसके अंदर होता है, तो लिची और लिम्फे के अंदर होता है। ठीक है, ये आपका हो गया, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब यहाँ पे दस क्वेश्चन हो गए हैं, फिर चलो ये पेज कंप्लीट हो जाएगा, एक क्वेश्चन और हम कर लेते हैं। आपको अगेन कॉलम वन और कॉलम टू गिवन है, जिसमें हमें करेक्ट आंसर बताना है। देखो ये S C R smooth endoplasmic reticulum सबको पता है, लिपिड सिंथेसिस तो स्टेरॉइड सिंथेसिस। सी का फिफ्थ हो गया, तो अगेन आप एक ही ऑप्शन से भी इसको कर सकते हो। ठीक है, क्रिस्टी आपकी किस तरीके से, ये आपका F naught F one complex भी पढ़े होंगे माइटोकॉन्ड्रिया में। थाइलोकॉइड आपका कहाँ पे प्रेजेंट होता है, क्लोरोप्लास्ट में, यानी यहाँ पे ग्रेना गिवन है तो ग्रेना के अंदर। एसिड, तो यहाँ पे आपका क्या हुआ, 131 क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। ठीक है, 131 क्वेश्चन कंप्लीट हुए हैं। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम बाकी क्वेश्चंस को करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आपका वन थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन है, इसका भी थर्ड ऑप्शन आपका ए। अगर आप प्रॉपरली रीड करते हो तो आप ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड से भी क्या करोगे, सॉल्व कर पाओगे। वन सेकेंड, what happened.
तो I think network connection कोई इशू आ गया है तो हम यहाँ पे अपनी क्लास को एंड करते हैं और वैसे भी हमारे जो आज का टारगेट था उतने क्वेश्चंस हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। Thank you everyone.